हारने वालों का भी अपना एक अलग रुतबा होता है जनाब। अफसोस तो वो करें जो दौड़ में शामिल ही नहीं थे। मैं Jay Uttrani स्वागत करता हूं आपका GATE Maths Trick के इस वीडियो लेक्चर में, जिसमें कि हम गेट के प्रीवियस ईयर पेपर में आए हुए मैथ्स के क्वेश्चन को उठाते हैं और बाई ट्रिक सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो आइए समझते हैं आज का क्वेश्चन क्या है और इसको हम कैसे सॉल्व करने वाले हैं। देखिए, let A is equal to three cross three की कोई matrix है, ठीक है, and B is equal to B का फॉर्मेशन दिया गया है। जब आप बी बनाओगे तो आपको इस तरह बनाना पड़ेगा, A cube minus A square plus sorry minus four A plus five five, ठीक है। इस पूरा कैलकुलेट करके आप बी बनाओ, ठीक है, वो बी का फॉर्मेशन है। Where I is the three cross three identity matrix, the determinant of B is, ठीक है, हमको बी का डिटर्मिनेंट निकालना है, है ना। देखिए होगा क्या कि ये थ्री क्रॉस थ्री का है, है ना। अब अगर आप हम आइगन वैल्यूज के थोड़े कॉन्सेप्ट को ले लेते हैं, ठीक है। अगर आप इसका eigen value निकालो तो आपको कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाना पड़ेगा। क्या होता है, mod of A minus lambda I, ठीक है, और इसकी जो फॉर्मेशन होती है इसको इक्वेट टू जीरो आप करोगे, लेमडा में क्यूबिक बनेगा। और लेमडा में जो क्यूबिक बनता है वो भी हम जानते हैं कि lambda cube minus S one lambda square plus S two lambda और minus determinant of A is equal to zero. ये क्यूबिक का मतलब ये क्यूबिक इक्वेशन आता है। हमको कैसे पता, ठीक है, ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, ये हमको पता है। अब भाई इसमें ये एस वन एस टू आपने क्या लिख दिया, ये तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए इतना तो समझ में आ रहा है। तो नोट कर लीजिएगा कि यहाँ पे जो एस वन है, है ना, वो sum of all principal diagonal, ठीक है, डायगोनल भी मैं नहीं वर्डिंग यूज करता हूँ, ठीक है, प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स। और ये एस टू क्या है, एस टू के मुंह पर लिख दे रहा हूँ कि sum of sum of all minors, ठीक है। अब भाई प्रिंसिपल डायगोनल इधर से ये जो डायगोनल है, ठीक है, इसको कहते हैं प्रिंसिपल डायगोनल। और ये S two sum of all minors. अब माइनर्स क्या होता है, माइनर्स वो होता है कि आप डायगोनल ले लो, ठीक है, जैसे आपने ये डायगोनल लिया, ठीक है, इसको आप कट करो, जो टू क्रॉस टू का बचा, ठीक है, जैसे आप ये वन लोगे तो इसको आप ऐसे ऐसे करके कट कर दो, ये टू क्रॉस टू का बचा, इसका डिटर्मिनेंट निकाल लो, ठीक है, ये एक माइनर हो गया, क्योंकि थ्री क्रॉस थ्री के थ्री माइनर आएंगे, तीनों का सम। फिर आप इस टू को ले लो, डायगोनल को लेना है, ठीक है, जैसे आप matrix ओपन करते हो वो मत ले लेना, ठीक है, इस टू को ले लो, इसको कट करो, है ना। फिर जो यहाँ पे ये बचा, ये बचा, है ना, इसका डिटर्मिनेंट निकालो, फिर इस टू माइनस टू को ले लो, इसको कट कर लो, फिर इसका डिटर्मिनेंट निकालो, उन सब का सम कर दो, सम ऑफ ऑल माइनर्स, है ना, उसी डिटर्मिनेंट को माइनर्स कहते हैं, ठीक है। तो इसको निकालते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा लैम्डा क्यूब माइनस, सॉरी पहले निकाल देते हैं ना, पहले हमको क्या चाहिए, हमको तीनों चीज़ निकाल लेते हैं। हमको डिटर्मिनेंट ऑफ ए चाहिए, तो डिटर्मिनेंट निकालने के लिए वही ओपन करने वाला तरीका आप उससे फटाक से निकाल लोगे, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा दिख नहीं रही है, तो ये और ये यहाँ क्या हो गया, वन इंटू माइनस फोर, ठीक है, इस जीरो वाला तो कैंसिल हो गया, ये क्या आएगा माइनस वन और इंटू जीरो। देखिए यहाँ पे माइनस फोर हो गया, ये ख़त्म, इससे आपने किया तो ये और ये कैंसिल, ये जीरो इंटू जीरो, ठीक है, और यहाँ प्लस भी जीरो, ये वाला माइनस जीरो कर लो आप, ये माइनस जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस फोर, ये आपका डिटर्मिनेंट ऑफ ए आ गया, ठीक है, एक चीज़ तो मिल गई। अब एस वन कैसे मिलेगा, sum of all principal diagonal, ठीक है, तो two minus two cancel one, ये वन आ गया, ठीक है। अब एस टू कैसे मिलेगा, सम ऑफ ऑल माइनर्स, है ना, ठीक है, माइनर्स हम निकालते हैं, यहाँ पे कितना हो गया, इसको आप जब ये लिए आपने, तब इसको आपने कैंसिल किया तो इसका डिटर्मिनेंट जो आएगा ये माइनस फोर आएगा, ये माइनस फोर, ठीक है। जब आपने इसको लिया तो ये कैंसिल हुआ होगा, ये कैंसिल हुआ होगा, ध्यान से समझिएगा ना, माइनस टू माइनस टू। फिर जब आपने इसको लिया तो ये और ये कैंसिल हो गया, ये तो जीरो आ गया, ये प्लस टू, ये प्लस टू हो गया, तो क्या आ गया माइनस फोर, काम बन गया ना। देखिए determinant of A minus four आ गया, एस वन प्लस वन आ गया, एस टू माइनस फोर आएगा। यहाँ आप पुट कर दो, जब आप पुट करोगे यहाँ पे तो lambda cube minus lambda square, sorry नीचे लिखा जा रहा है लैम्डा स्क्वायर, और एस टू की वैल्यू क्या है minus four, minus four lambda, और ये हो गया माइनस माइनस फोर, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। तो ये हो गया lambda cube minus lambda square plus sorry minus four lambda और ये plus four is equal to zero, ठीक है। ये आपके आइगन वैल्यूज का इक्वेशन हो गया। अब केले हैमिल्टन थ्योरम से हम ये जानते हैं कि सभी लैम्डा, है ना, की वैल्यू ए के बराबर होती है, ठीक है। मतलब केले हैमिल्टन थ्योरम ये कह सक आ, कहता है कि अगर कोई स्क्वायर matrix गिवन है तो उसमें आप ए की जगह लैम्डा, लैम्डा की जगह ए यूज करके अपना काम कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम यहाँ क्या करेंगे, अब हम इसमें, है ना, ए रख के उसको भी जीरो कर सकते हैं। तो क्या ये देगा, ये दे देगा कि ए का cube minus A square minus four A और प्लस फोर आई, क्योंकि matrix के फॉर्मेशन में बात कर रहे हैं तो वहाँ पे जो वन है वो आई फॉर्म कर जाएगा, इसकी वैल्यू जीरो होगी, ठीक है। और देखिए हमको निकालना क्या है, इस पे फोकस करिएगा। बी की वैल्यू ये दी गई है, बी की वैल्यू एक बार हम लिख लेते हैं, ठीक है। तो बी की वैल्यू क्या है, बी इज इक्वल टू आपका है ए क्यूब और minus A square plus four A plus five I, माइनस फोर ए है, सॉरी, ठीक है, minus four A plus five I. अब आप ये देखो कि इस बी को हम इस तरह लिख सकते हैं, A cube minus A square minus four A और प्लस फोर आई और ये प्लस आई। मैंने ब्रेक क्यों किया? मैंने ब्रेक, ब्रेक इसलिए किया क्योंकि इतने की वैल्यू जीरो हमें पता है। देखिए सेम आ गया ना, ये A cube minus A square minus four A plus four I, इतने की वैल्यू जीरो पता है। तो ये क्या इम्प्लाइज करेगा? ये इम्प्लाइज करेगा B is equal to I, ठीक है, ये इतना इम्प्लाइज कर गया। और आप ये जानते हो, अब हमको हमारा काम क्या था? हमारा काम था कि बी के वैल्यू ये जो पूरा है, है ना, इसको निकालना। इसको हमने इस ट्रिक से निकाल लिया, बी क्या आ गया, थ्री क्रॉस थ्री का आइडेंटिटी matrix आ गया। अब उसका डिटर्मिनेंट निकालना, तो अब सिंपल सी चीज़ है, आइडेंटिटी matrix है उसका डिटर्मिनेंट वन होता है, मतलब determinant of B is equal to one, ये आपका आंसर हो गया। देखिए एक बार हम फास्ट रिवीजन कर लेते हैं क्योंकि प्रोसेस थोड़ा लेंदी हो गया है ना। हमें क्या दिया था, ए दिया था, बी की ये फॉर्मेशन हमको निकालनी थी, फिर डिटर्मिनेंट ऑफ बी की बात हमें करनी थी। तो हमने सोचा कुछ अलग कॉन्सेप्ट लगाएं, है ना, इससे हम नहीं कर दें। तो हमने, हमारा ध्यान गया आइगन वैल्यूज पे। आइगन वैल्यूज क्या होती है, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालना रहता है गिवन matrix के लिए, फिर लेमडा में जितने ऑर्डर की matrix है उतने वैल्यू जाते हैं उसको सॉल्व करने के लिए। अगर थ्री और क्रॉस थ्री की matrix है, है ना, तो क्यूबिक इक्वेशन मिलेगा। तो हमने इसको सॉल्व नहीं किया, हमको पता था कि ये क्यूबिक इक्वेशन की फॉर्मेशन ये होती है, ठीक है, जहाँ S one sum of all diagonal element है या प्रिंसिपल डायगोनल आप कह लो, S two sum of all minors है और ये डिटर्मिनेंट है। हमने बारी बारी इनको निकाला, इनको निकाल के हमने यहाँ इक्वेशन में पुट कर दिया। इक्वेशन जब हमने सॉल्व किया तो ये जीरो आ गया। अब हमको पता था कि किसी स्क्वायर matrix के लिए केले हैमिल्टन थ्योरम से लेमडा ए को सेटिस्फाई करता है, है ना, ए लेमडा को दोनों को आपस में आप कहीं पे रख करके उनका यूज कर सकते हो केले हैमिल्टन थ्योरम से। तो यहाँ हमने रख दिया, मतलब क्या था कि A cube minus A square minus four A plus four I की वैल्यू जीरो आ गई। अब जो गिवन था वो हमने देखा, देखा कि वो सिमिलर आ गया इसके, बस एक आई एक्स्ट्रा था तो आई को हमने निकाल दिया, इतने की वैल्यू जीरो हो गई। मतलब हमने देखा फिर कि बी की वैल्यू आई आ गई और फिर डिटर्मिनेंट ऑफ बी निकालना था, determinant of B simply identity matrix से उसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, उसका डिटर्मिनेंट वन होता है, तो उसका डिटर्मिनेंट वन आ गया, तो ये हमारा आंसर हो गया। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। जय हिंद।